आज सबसे पहले फतेह की सांझ बुलाओ भाई, वाहे गुरु जी का खालसा, वाहे गुरु जी की फतेह। ये सबको पता है पंजाब का या पंजाब के लोगों का बहादुरी से इतिहास भरा पड़ा है, बहादुरी का, दिमाग का, क्योंकि इसके ऊपर है ना कलगीधर महाराज, दशमेश पिता गुरु गोविंद सिंह जी महाराज का वो आशीर्वाद प्राप्त है, वो थापड़ा प्राप्त है कि पंजाब के लोग कितनी बड़े से बड़ी मुसीबत हो उससे बाहर निकल जाते हैं। आज के वीडियो में आपको जो घटना बताने वाले हैं ना, वो अभी की घटना है भाई, अभी की। बोलते हो ना कि क्यों कहते हैं हम गोदी मीडिया को, मैं ये कह रहा हूँ गोदी मीडिया अगर यही काम किसी और ने किया होता तो ये गोदी मीडिया कम से कम भी एक महीने तक उसकी न्यूज़ चलाता, लेकिन एक सेकंड के लिए भी न्यूज़ नहीं चलाई गई, एक सेकंड के लिए भी। एक गुरु के सिख ने हजारों लोगों की जान बचा दी, हजारों लोगों की, जिसमें भारत के लोग भी थे, कनाडा के लोग भी थे। हाँ, इंडिया कनाडा के विवाद के ऊपर पूरा फोकस है इनका, उसको पूरा वीडियो चलाते हैं। आपको पता है पहले जब भारत के ऊपर हमला होता था ना, तो उनका सबसे पहले सामना किससे होता था? पंजाब के गुरु के सिखों से सामना होता था। बाहर से जो आक्रमणकारी आते थे ना, वो सोचते थे अगर पंजाब को जीत लिया तो पूरे भारत को जीत लिया, भारत को जीतना बहुत आसान होगा, ये आप सबको पता है। लेकिन अतीत का इतिहास नहीं बताएंगे। आज आपको जो घटना बताने वाले हैं ना, मैं कह रहा हूं सिख तो छोड़ो आप, सिखों को तो प्राउड होगा ही होगा, एक आम इंसान को भी इतना प्राउड होना चाहिए कि देखो ये होते हैं गुरु के असली सिख। ऐसा होता गुरु का सिख जो हजारों लोगों की जान बचा के भी मुस्कुराता हुआ चलता है, कोई वो नहीं, कहीं नहीं दिखाया गोदी मीडिया ने। थोड़ा ध्यान से सुनना भाई, घटना भी की है, ताज़ा है, किसी को चाहिए तो प्रूफ चाहिए, पता है प्रूफ भी दे देंगे, क्योंकि विदेशी अखबारों में आई है ना प्रूफ, तो अपने यहाँ तो किसी ने दिखाया ही नहीं। दिल्ली से कनाडा फ्लाइट जा रही थी, जहाज जो बोलते हैं, वहाँ उस फ्लाइट के अंदर हजारों स्टूडेंट थे भाई, स्टूडेंट जो जाते हैं कनाडा में जाते हैं वो भी थे। अभी तो लोग विवाद के ऊपर फोकस कर रहे हैं, अभी ये जो विवाद शुरू है इसी दौरान की घटना है ये, ध्यान से सुनना थोड़ा सा। कनाडा के लिए जब फ्लाइट उड़ गई थी, फ्लाइट को चार पाँच घंटे ही हुए थे उड़ी हुई को, जो मेन पायलट था उसको हार्ट अटैक आ गया। हार्ट अटैक होते ही जो को पायलट था वो भी नया था, घबरा गया वो भी। एयर होस्टेज की मदद से उस पायलट को लुटाया, छाती छूती दबाने लगे, उसका वो इलाज करने लगे, लेकिन कोई कुछ भी वो नहीं हो रहा था, कोई फर्क नहीं महसूस हो रहा था उसको। तो उस उनके पास जो जहाज अनकंट्रोल होता है ना, तो सबको पता लग जाता है। वहां पे एक गुरु का सिंह भी पहुंच गया, रुपिंदरजीत सिंह, वो जाके देखने लगा, उसने भी कोशिश की, मदद करवाई उसकी को पायलट की, स्टाफ की, तो नहीं कोई फायदा नहीं हुआ। तो वो जाकर पायलट की सीट के ऊपर बैठ गया। पायलट की सीट के ऊपर बैठा तो जो को पायलट था और जो एयर होस्टेज थी उन्होंने मना किया कि आप इस सीट के ऊपर मत बैठो। तो क्या जवाब था गुरु के सिंह का कि आप घबराओ मत, कमर्शियल जेट का पायलट हूं, मेरा भी सात साल का एक्सपीरियंस है। रुपिंदरजीत सिंह ने यह जवाब दिया, बोला आप आराम से रहो।
कौन था रुपिंदरजीत सिंह? वो कनाडा में रहता, कनाडा का स्थायी नागरिक है, अपने बीवी बच्चों के साथ, अपने माँ बाप को लेने के लिए पंजाब आया हुआ था। अमृतसर का रहने वाला है, ये भी बता देते हैं। पंजाब अपने माँ बाप को लेने के लिए आया हुआ था और लेके जा रहा था। उसको भी पता था कि तेरे माँ बाप भी इसके अंदर हैं, हजारों बच्चे भी इसमें शामिल हैं, कहीं कुछ हो गया तो गड़बड़। तो जो को पायलट था वो बोला मैं तो घबरा गया हूँ क्योंकि पहली बार को पायलट बना हूँ, मेन पायलट को ये हो गया। बोला डर मत, चिंता मत कर, एक काम करो, जो ये बच्चे बैठे हैं ना जहाज के अंदर, इनमें एक मेडिकल की स्टूडेंट है, मेडिकल की स्टूडेंट है, उसको आवाज दो, वो इसका इलाज कर देगी पायलट का। तो पायलट के उसने जाकर एयर होस्टेज ने बोला कि कोई मेडिकल की स्टूडेंट है। एक लड़की ने बताया कि हाँ मैं हूँ, वो भी एक कोर थी। आपको ये बता देते हैं, कोई बनी बनाई बात नहीं बता रहे आपको, आप इसके सबूत हैं, देख सकते हो आराम से। वो मेडिकल की स्टूडेंट आकर पायलट का इलाज करने लगी, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। तो उसको चेता आया, थोड़ा उसने अपना वाहिगुरु का जाप किया तो चेता आया, उसने उसके गले की एक नस दबा दी, पायलट होश में आ गया। पायलट, पायलट होश में तो आ गया, लेकिन उसके ना ये इतनी वो नहीं थी कि वो जहाज उड़ा सके। वो जाके जो रुपिंदरजीत सिंह मैन पायलट की सीट के ऊपर बैठा था, उसके पीछे बैठ के उसको इंडिकेशन देने लगा कि ऐसे ऐसे इसको सफलतापूर्वक जहाज को कनाडा में लैंड किया रुपिंदरजीत सिंह ने। अब सुनिए आगे की बात पूरी, सुन के आपको भी ना, मैं कह रहा हूं प्राउड छोड़िए आप, इस वीडियो को भी इतना शेयर करोगे सभी तक ये बात पहुंच जाए। फोटो उसके लगा देंगे रुपिंदरजीत सिंह के भी, पायलट के, को पायलट के, सबके आप फोटो देख सकते हो। जहाज सफलतापूर्वक लैंड होने के बाद सभी ने उस पहले लड़की की भी तारीफ की जो मेडिकल की स्टूडेंट थी, उस लड़की की बहुत तारीफ की, लेकिन सबसे ज्यादा तारीफ जो होनी थी वो थी रुपिंदरजीत सिंह की, जो जहाज का मेन पायलट था। पांच हजार डॉलर दे के सम्मानित किया था रुपिंदरजीत सिंह को। पैसे मायने नहीं रखते, लेकिन वो सम्मान मायने रखता है। जो पायलट के दिल में उसका सम्मान था ना, उसके साथ फोटो खिंचवाए। कनाडा की सरकार को पता लगा कि रुपिंदरजीत सिंह ने ऐसे ऐसे किया। कनाडा की सरकार ने अलग से सम्मानित किया रुपिंदरजीत सिंह को, अलग से सम्मानित। आप सोच सकते हो ये क्यों इतना इनके पास है, क्योंकि कलगीधर महाराज दशमेश पिता गुरु गोविंद सिंह जी महाराज ने है ना सिर्फ ताकत ही नहीं बुद्धि भी दी है, सिखों को बुद्धि भी बहुत दी है। लेकिन यहाँ पे ना सिर्फ चुटकुले बना सकते हो आप लोग, बैठकर चुटकुले बना दोगे सरदारों के ऊपर, लेकिन इनका जो खालसा जो सिंह है ना, गुरु का सिंह है, उसके अंदर ताकत के साथ साथ बुद्धि भी होती है। उसने अपनी बुद्धि का इस्तेमाल किया, हजारों बच्चों की जान बचाई। वो बच्चे भी उनके साथ फोटो सेल्फी ली उन बच्चों ने भी कि ऐसा हमने पहली बार देखा और ऐसी घटना भी पहली बार हुई है। कभी आज तक आपने सुना नहीं होगा कि जहाज के पायलट को हार्ट अटैक आ गया या कुछ हो गया, आज तक हुई हो तो ऐसी घटना आप बता सकते हो। ये, ये चीज आप आराम से बिल्कुल बता, क-, कभी ऐसी घटना आपने सुनी है? और ये घटना अभी की है। हम सोच के ये हैरान है कि गोदी मीडिया ने कहीं पे क्यों नहीं दिखाया। बात अब यहां पे है, क्यों नहीं दिखाया? क्या वो सिख था इसलिए? सीधा सिंपल सवाल है, हम कोई ज्यादा वैसा सवाल नहीं करें। अगर इसकी जगह पे कोई और होता, हो सकता अगर कोई मुस्लिम भी होता तो नहीं दिखाते, अगर हिंदू होता या ईसाई होता या कोई और होता, आप दिखाते या नहीं दिखाते। अरे ये तो अपने भारत का था, अपने पंजाब का था, अमृतसर साहिब का था, अमृतसर साहिब का था रुपिंदरजीत सिंह, दिखाना चाहिए था। बस यहीं पे हमारे को ना इनसे एलर्जी, इस गोदी मीडिया से यहाँ पे एलर्जी है, क्योंकि जो असली बात, असली घटना ये कभी नहीं दिखाते आपको। हाँ, ये दिखाएंगे इंडिया कनाडा का विवाद, कनाडा को बर्बाद कर दिया, कनाडा को ये धमकी दे दी। भाई तुम दिखा क्या रहे हो, क्या दिखा रहे हो तुम? पहले ही बताया था, हमेशा पॉजिटिव चीजों को पकड़ो। और ना ये तो गुरुओं का आशीर्वाद प्राप्त है, पंजाब की धरती पे जो पैदा होया है, हम भी पंजाब की धरती से ही हैं, ये मतलब ना अलग है क्योंकि हम संयुक्त पंजाब हैं, और उस टाइम पर संयुक्त पंजाब था जब हमारे गुरु थे। गुरुओं का आशीर्वाद प्राप्त, पूरे संयुक्त पंजाब की धरती को गुरुओं का आशीर्वाद प्राप्त है। गुरु का वो थापड़ा प्राप्त है जिसके साथ आपको ताकत के साथ साथ जो बुद्धि भी देता है। आपको हर किसी के ऊपर मुसीबत आती है ना, चाहे वो जानवर के ऊपर भी मुसीबत आती है, तो भी वो अपने हाथ पैर मारता है, वो सोचता करता रहता। हो सकता जानवर ना कर पाए, कभी कभी इंसान का दिमाग भी काम नहीं करता, लेकिन गुरु का ऐसा आशीर्वाद, ऐसा थापड़ा प्राप्त ये संयुक्त पंजाब को है सिर्फ। आप बताओ इसके अंदर क्या गोदी मीडिया ने कहीं पे दिखाया? दिखाया कहीं पे रुपिंदरजीत सिंह के फोटो, उसके माँ बाप के फोटो? मैं ये कह रहा हूं कि मीडिया को दो महीने तक ये न्यूज चलानी चाहिए थी ताकि सबको पता लगे कि देखो हमारे देश में ऐसे ऐसे लोग भी हैं। छोटी चीज नहीं है ये, कोई किसी की ऐसे जान बचा लेता ना तो उसकी भी पूरी मीडिया में खबर फैलती है। क्यों नहीं कहीं पे खबर आई? यहां पे है हमारी असली समस्या इनके साथ, दिखाना चाहिए था। इतनी भी नफरत मत करो कि नफरत लेके तुम इस दुनिया से चले जाओ। क्या इंसान का कोई भरोसा है? एक पल क्या भरोसा नहीं होता इंसान का, लेकिन ये लगे हुए हैं नफरत बांटने में। और हमारा काम है कि अपना प्यार बांटो। कोई हमारा भाई अच्छा काम करता है, उस अच्छे काम को दिखाओ, उसकी सराहना करो ताकि और दो भाई अच्छा काम करें। आप ये क्यों नहीं सोचते? सोच अपनी पॉजिटिव रखोगे ना तो उसका रिजल्ट पॉजिटिव आएगा, आपके पास पॉजिटिव रिजल्ट आएगा। अगर नेगेटिव रखोगे वो नेगेटिव रिजल्ट आने लग रहा है, आपको कुछ नहीं मिल रहा, आप हाथ पैर मार रहे हो। कोई देखना पसंद करता गोदी मीडिया को? कोई देखना पसंद नहीं करता। ये इतने बिकाऊ मीडिया हो चुकी है कि हम हैरान हैं। अगर आप इस न्यूज को दिखाते ना तो हर, मैं कहता हूं हर भारतवासी के दिल में खुशी की लहर होती, देखो हमारे देश के नागरिक ने ऐसा काम किया। एक सैल्यूट रुपिंदरजीत सिंह को बनता है भाई, और सभी का बनता है। ये घटना ऐसी थी कि मैं ये कह रहा हूं कि हर टीवी चैनल क्या, मीडिया क्या, हर अखबार के अंदर आने वाली घटना, और इस घटना को दबा दिया गया। हम सोच के हैरान हैं, लेकिन दशमेश पिता कलगीधर महाराज का आशीर्वाद प्राप्त है। हम आपको बताएंगे, दिखाएंगे। सभी साथियों को राम राम, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर, आज इस वीडियो को शेयर जरूर करना भाई, सभी तक पहुंचनी चाहिए घटना। और रुपिंदरजीत सिंह को सभी के पास उनका नाम पहुंचना चाहिए, ये आपसे एक रिक्वेस्ट रहेगी। वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह। नानक ना चढ़ती कला, तेरे भाणे सरबत दा भला। तभी तो बोलता था ना मैं, जो लाइन बोलता था, अभी आया ना आपको, देखी चल मर्दाना रंग करतार दे, आपे मर जांदे जड़े दूजे बंदे नू मार दे। ये है वो अकाल पुरख की लीला जिसके बारे में बताते हैं। लीला पता भी नहीं चलता कब लीला दिखा देते हैं अकाल पुरख। वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह।